हेलो एवरीवन, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग भाषण, संभाषण और अभिभाषण के मध्य जो अंतर है और इसमें जो थोड़ी बहुत सिमिलरिटीज़ हैं उसको समझेंगे और साथ में मैं आपको इसको उदाहरण के माध्यम से भी समझाऊंगा, जिससे कि इस विषय को लेकर आपके मन मस्तिष्क में पारदर्शिता आ सके। और खासकर अगर आप upsc जैसी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो upsc के पर्सपेक्टिव से ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे चलकर आपको इंटरव्यू में भी अपीयर होना है और प्रशासनिक सेवा में जाने के बाद आपको स्टूडेंट्स को गाइड करने के लिए आमंत्रित किया जाएगा। तो जैसे अगर आपको भाषण के लिए आमंत्रित किया गया है तो उसकी शब्दावली अलग होती है, या फिर संभाषण के लिए आमंत्रित किया गया है तो इन दोनों की शब्दावली भी अलग-अलग होती है। और जब तक आपको इन तीनों के मध्य अंतर का पता नहीं होगा तब तक आप अपने लेक्चर में उचित शब्दों का प्रयोग करने में असहज महसूस करेंगे। तो आइए अब हम लोग इस असहजता को दूर करने के लिए इन तीनों के मध्य अंतर को समझ लेते हैं। तो इन तीनों के मध्य एक सामान्य सी बात जो कही गई है कि भाषण, संभाषण और अभिभाषण ये तीनों ही किसी व्यक्ति द्वारा लोगों को या लोगों के समूह को दिया जाने वाला वक्तव्य है। अब आइए हम लोग एक एक करके इन तीनों को समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग भाषण के बारे में जानेंगे। तो भाषण के बारे में यहाँ पर कहा गया है कि जब कोई व्यक्ति किसी भीड़ को कहीं भी किसी भी विषय यानी टॉपिक पर संबोधित करता है तो ऐसी स्थिति में उसके द्वारा जो वक्तव्य प्रस्तुत किया जाता है उसे भाषण कहते हैं। इसमें आवश्यक नहीं है कि जनता आपकी बातों से सहमत हो। भाषण देने वाला व्यक्ति अपने तरीके से शब्दों का प्रयोग करता है। अपने वक्तव्य में वह किसी भी अच्छाई, बुराई या खुद की तारीफ कर सकता है। यानी अगर हम लोग इसे सामान्य शब्दों में समझें तो भाषण देने वाला बेलगाम तरीके से शब्दों का प्रयोग करता है। और अगर हम लोग भाषण के उदाहरण की बात करें तो आप लोगों ने नेता का भाषण सुना होगा, तो वह अपने वक्तव्य में सामान्य रूप से किसी की बुराई भी करता है, यानी विपक्ष पार्टी की बुराई भी करता है, खुद की तारीफ भी बताता है, या फिर अपने द्वारा किए गए कार्यों की चर्चा भी करता है, अपनी वाहवाही खुद करता है। तो ये चीज़ जो है भाषण के अंतर्गत आती है। अब आइए हम लोग संभाषण को समझ लेते हैं। तो संभाषण का सामान्य अर्थ है बातचीत अथवा वार्तालाप करना। संभाषण अकेले में संभव नहीं होता, इसके लिए दो या दो से अधिक व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। इसमें शब्दों की मर्यादा और एक दूसरे की भावनाओं का विशेष ख्याल रखा जाता है। और संभाषण के अंतर्गत जब दो या दो से अधिक व्यक्ति अभिवादन के साथ बातचीत करते हैं तब एक व्यक्ति मन की बात बताता है और दूसरा व्यक्ति ध्यान से सुनता है। दूसरा व्यक्ति तभी बात करेगा जब पहले व्यक्ति का कथन पूरा हो जाता है। यानी कि संभाषण में दो, चार, छः, आठ या दस व्यक्तियों का समूह होता है, जिसमें से केवल एक ही व्यक्ति एक बार में बोलता है और दूसरे लोग तब तक नहीं बोलते हैं जब तक कि उस व्यक्ति की बात पूरी नहीं हो जाती। और अगर हम लोग संभाषण के उदाहरण की बात करें तो जैसे आप लोग अपने दोस्तों से बात करते हैं या फिर अपने परिवार में सामान्य रूप से बात करते हैं तो कोई एक व्यक्ति बोलता है और जब तक आपकी बात पूरी नहीं हो जाती है तब तक सामने वाला शांति से सुनता है। और सामान्य रूप से आपने परिवार में भी देखा होगा, अगर परिवार में कोई निर्णय लिया जाना होता है तो ऐसा नहीं होता कि उसमें वाद विवाद करके या फिर एक दूसरे की भावना को आहत पहुंचा के निर्णय लिया जाता है, बल्कि जो निर्णय लिया जाना है पहले उस पर अपनी बात रखी जाती है, उसके बाद सामने वाला वो बात सुनता है और जब पहले इंसान की बात पूरी हो जाती है तो सामने वाला उस पर अपनी क्रिया या फिर प्रतिक्रिया प्रस्तुत करता है। यानी कि संभाषण को हम लोग सामान्य बातचीत के सेंस में भी ले सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे अभिभाषण के बारे में। अभिभाषण का आयोजन किसी संस्थान या किसी समूह के द्वारा एक निश्चित स्थान एवं निश्चित समय पर किया जाता है, जिसमें एक मुख्य व्यक्ति अथवा अध्यक्ष होता है, जिसकी बातों को लोग पूर्णतः शांति और अभिवादन के साथ सुनते हैं। अभिभाषण का विषय पूर्व निर्धारित होता है, यानी कि पहले से निर्धारित किया जाता है कि किस विषय पर हमको बोलना है। इसमें मुख्य व्यक्ति सम्यक और समालोचनात्मक तरीके से विद्वता के साथ लोगों को संबोधित करता है। यहाँ पर समालोचनात्मक का मतलब है, जैसे हमने बात की पहले कि इसमें विषय निर्धारित होता है, तो जिस विषय पर बात करना है और उसमें जो मेन अध्यक्ष आया हुआ है उस विषय के संबंध में कुछ अच्छाइयाँ बताएगा, उसके बाद कुछ बुराइयाँ बताएगा। जैसे कि इस विषय के अच्छे पहलू क्या हो सकते हैं या फिर इसके नेगेटिव पहलू क्या हो सकते हैं। तो इस तरीके से समालोचनात्मक तरीके से अध्यक्ष अपनी बातों को प्रस्तुत करेगा। अभिभाषण किसी एक महत्वपूर्ण विषय को लेकर चलता है। अभिभाषण किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति जैसे अध्यक्ष द्वारा दिया जाता है। अभिभाषण लोग शांतिपूर्वक सुन लेते हैं, यानी कि अभिभाषण में लोगों का एक समूह होता है और उस समूह का एक अध्यक्ष होता है जिसको पार्टिकुलर किसी एक टॉपिक पर बोलने के लिए इनवाइट किया जाता है और वह समालोचनात्मक तरीके से अपनी बातों को प्रस्तुत करता है। यानी जैसे आपने तराजू देखा होगा, जब तराजू के दोनों पल्लों से बाट को हटा लिया जाता है तो उसमें जो है समानता आ जाती है। तो इस तरीके से अपनी बातों को प्रस्तुत करता है। और अगर हम लोग इसके उदाहरण की बात करें तो आपने लोकसभा में देखा होगा कि जब सभी मेंबर बोल रहे होते हैं तो उसका कोई मतलब नहीं होता है, आपस में झगड़ा करते हैं, लड़ाई करते हैं, अपनी अपनी बातें प्रस्तुत करते हैं, वाद विवाद होता है। लेकिन जब उसी लोकसभा में राष्ट्रपति बोलता है तो सभी लोग उसकी बातों को ध्यानपूर्वक सुनते हैं। और इसमें अगर आप लोगों ने अध्यक्षीय भाषण सुना होगा तो यह इसका एक सटीक उदाहरण है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोगों ने भाषण, संभाषण और अभिभाषण का अध्ययन किया और इसमें हम लोगों ने इनके मध्य अंतर और इसमें जो सिमिलरिटीज़ थी इसको देखा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।